Bihar police result, new vacancy और बिहार का महापर्व छठ पूजा, ये तीनों चीज़ रनिंग में चल रहा, आपको भी पता है। फर्स्ट प्रायोरिटी की बात करें तो सब जरूरी है, छठ पूजा भी जरूरी है। भाई दूर दराज से लोग आते हैं, Dubai, Saudi, Oman, Muscat, Africa, जहां भी रहते हैं, इंडिया के किसी भी कोने में रहे, कोई भी काम करे, हर एक बिहारी घर आना चाहता है छठ में और आता भी है बाय हुक एंड क्रुक। आज के डेट में एक टेंशन चल रही है जो हम लोगों के बीच में है, इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे Result का। अब अभी तक कायदे से तो जो है इसका Result आ जाना चाहिए था। आप नोटिफिकेशन पढ़िएगा तो नोटिफिकेशन में ये चीज़ें बताई गई है कि एक साल के अंदर में ये भर्ती को जो है कंप्लीट कर लिया जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं एक साल से ज़्यादा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो थोड़ा सा विचाराधीन ये पॉइंट है। और कहीं ना कहीं बीच में इस वैकेंसी को लेकर थोड़ा सा बवाल भी हुआ था, री रीशेड्यूल एग्जाम हुआ था, तो ये भी तो समय लेगा, तो ये तो खैर थोड़ा सा ऐड तो होगा ही, समय बढ़ाएगा ही। तो मेन क्वेश्चन ये चल रहा कि Bihar Police का Result कब आएगा, न्यू वैकेंसी कब आएगी और छठ पूजा कैसे होगा। अब देखो, सारे लड़के जो एग्जाम दिए हैं दस बारह लाख, कहीं ना कहीं सबके दिमाग में जो सीरियस होंगे उनको एक चिंता सता रही होगी। पूजा तो है ही है, पूजा तो करना ही है, अपने संस्कृति के हिसाब से चलना ही है, लेकिन उनके दिमाग में इस Result को लेकर चीज़ें सता रही होगी और जब भी Result से रिलेटेड कोई बातें आती होगी तो थोड़ा सा धड़कन तेज हो जाता होगा। ये ह्यूमन नेचर है और जो भी सीरियस लड़के हैं कहीं ना कहीं इस परेशानी से जूझ रहे होंगे। अब बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसे हैं यार, हमको ये बात समझ में नहीं आती, न्यूज एंकर का फोटो लगा देंगे और उसके बाद डाल देंगे कि Result आज आ रहा, अभी आ रहा, आज इतना बजे आ रहा। मतलब ऐसे ऐसे थंबनेल बनाते हैं या ऐसे ऐसे आर्टिकल्स वगैरह लिखेंगे कि चीज़ें समझ में नहीं आती, मतलब एक धकधकी बढ़ा देता है और बच्चों को मजबूर कर देता है प्रिपरेशन करने पे। अब कोई लोग बताता है, पहले हो रहा था अट्ठाईस तारीख को Result आएगा, तो बहुतों ने अट्ठाईस तारीख को Result का वीडियो बना दिया। अब बच्चे इंतजार कर रहे थे अट्ठाईस अट्ठाईस को कुछ होबे नहीं किया। फिर कुछ लोग कह रहे हैं कि दस को आएगा, कुछ लोग कह रहे हैं पाँच को आएगा। तो इस तरह से एक हाइप बन जाता है और दिमाग में इमेज क्रिएट हो जाता है कि हाँ हाँ Result आएगा, और उसका इंतजार होने लगता है। और जब Result नहीं आता है तो थोड़ा सा दिमाग फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। तो ये सारी बातें हैं जो थोड़ा सा डिस्टर्ब करती है बच्चों को। अगर हम रियल बताएं कि कोई Bihar Police से रिलेटेड अपडेट है कि नहीं इसके Result से, तो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे इसके Result से रिलेटेड कोई अपडेट नहीं है कि आपका Result इस तारीख को आएगा, अमुक तारीख को आएगा। ठीक, पहली बात। दूसरी बात कि आपको इसके Result को लेकर ये भी नहीं सोचना है कि बहुत समय लगने वाला है। Result तो बहुत जल्द आएगा, लेकिन कोई कंफर्म डेट नहीं है। हाँ, ये आप मान के चल सकते हो कि यदि आपने ठीक ठाक क्वेश्चन सही बनाया है तो आपका Result इस बार डेफिनेटली हो जाएगा, क्योंकि इस बार धांधली वगैरह का चक्कर नहीं है, तो आपका कट ऑफ काफ़ी कम जाने वाला है। फिर परसेंटाइल भी लागू कर दिया गया है और कहीं ना कहीं सी एस बी सी भी जो है नए नए चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन कर रहा है, तो चीज़ें बेहतर तरीक़ा से निखार होती हुई आपको देखने को मिलेगी। अब थोड़ा सा बात करें उत्तर प्रदेश का, तो उत्तर प्रदेश में क्या है कि छोटी छोटी अपडेट भी जो है आपको मिल जाती है। अनऑफिशियल जो अपडेट होते हैं, डिपार्टमेंटल इधर से उधर लेटर भेजे जाते हैं, वो भी जो है चीज़ें पता चल जाती है। लेकिन बिहार में कुछ नहीं पता चलता, इतू सा भी बात नहीं पता चलता, अचानक आपकी Result आ जाती है और आपको पता भी नहीं रहता है कि हाँ आज Result आएगी। मतलब एक उम्मीद जताई जाती है कि इतना तारीख को Result आएगी, वो एक्सपेक्टेशन कभी कभी हंड्रेड परसेंट सही हो जाता है तो लगता है कि हाँ भैया हो गया, नहीं तो कोई ना मीडिया वाला छाप पाता है ना कोई लीक्स आ पाते हैं। तो ये अपने बिहार की खासियत है, भले पेपर आउट हो जाता है लेकिन ये बातें लीक नहीं होती कि कब Result आएगा कब क्या होगा। तो आपको शांत रहना है और साथ साथ पूजा की तैयारी में लीन रहना है, पूजा को अच्छे तरीक़ा से करना है और छठी माई से ये कहना है कि इस बार हमारा Result हो जाए और कुछ बेहतर आप अपने ज़िंदगी में कर पाओ, जो भी आप जिस चीज़ के लिए जो है लगे हुए हो वो आपको इस बार मिल जाए। तो शिद्दत से तन मन धन से पूजा में लगे रहिए, Result आएगा तो आपको पता चल ही जाएगा। बाकी अपना दिमाग को ख़राब नहीं करना है। अब बात करते हैं नई वैकेंसी के बारे में। अब जिनका भी पेपर ख़राब गया है या बीच बीच वाले हैं या जिनका पेपर बढ़िया गया है, भाई जब तक आपका मतलब लक्ष्य निर्धारित नहीं हो जाता हंड्रेड परसेंट तब तक तो जो है आपको तैयारी हालत में रहना ही चाहिए। मैं अपने हर सब्सक्राइबर को सजेस्ट करता हूँ, हर व्यूअर्स को सजेस्ट करता हूँ कि जब तक आपकी Result कंफर्म नहीं हो जाती, जब तक आपके शरीर पर वर्दी या जो भी आपका सपना है वो एग्जीक्यूट नहीं हो जाता, पूरा नहीं हो जाता, तब तक जो है आप लगे रहिए, हर चीज़ की तैयारी में लगे रहिए। तो अगर नई वैकेंसी की बात करें तो 19 से 20 हज़ार पोस्ट पे नई वैकेंसी आने वाली है और ये वैकेंसी का भी डेट फिक्स नहीं है, लेकिन बहुत सारे अपडेट्स, बहुत सारे न्यूज़पेपर, इसके साथ साथ बिहार के डीजीपी महोदय, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा, ये सब लोगों के द्वारा ये चीज़ें बता दी गई है कि आपका जो है 2024 में ही जो है ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो पूरा पूरा उम्मीद है कि इसी मंथ के लास्ट तक आपको ये वैकेंसी भी देखने को मिल जाए। इस मंथ के लास्ट तक नहीं तो इस साल तो डेफिनेटली आपको देखने को मिल जाए। तो पूरी तैयारी हालत में रहना है। बिहार में इलेक्शन होने वाला है, इलेक्शन से पहले पहले बहुत सारे सरप्राइजेज आपको मिलेंगे, तो इसका फ़ायदा उठा लेना है। जैसे एक पॉलिटिशियन फ़ायदा उठाने के लिए बहुत सारा काम करता है, बहुत सारा ताम धाम दंड भेद झूठ खपोट ये सब चीज़ें बोलता है, उसी तरह से जो है आपको तैयार रहना है और जो भी जिस तरह का आपको मिल रहा वैकेंसी उसको तैयारी करके जीत लेना है। ठीक, तो अपने काम में जो है हंड्रेड परसेंट लगे रहिए जब तक आपकी Result नहीं हो जाती है। फिजिकल की भी तैयारी करिए, रिटर्न की भी तैयारी करिए और छठ पूजा में तो ज़रूर शरीक होइए तन मन धन से और अच्छे तरीक़ा से करिए। सभी को ऑल the best. जय हो छठी मैया।